पिनाहर का श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा महादेव, देवी पारवती का उग्र होना संसार के लिए उचित नहीं है, उन्हें रोकिए यदि वो महादेव के कहे को अंसुना कर दें, तो आप ही उन्हें समझाईए प्रिये अब समझने की आवशक्ता देवताओं को है स्वामी, जिनकी दृष्टी में पार्वती पुत्र का कोई महत्व नहीं था. इस संघार लीला में मैं भी देवी पार्वती के साथ हूँ. अब समय पार्वती के साथ हूँ. अब समय पार्वती के साथ हूँ. अब समय पार्वती के साथ हूँ. आज कोई शेश नहीं रहेगा. सब का संघार करूँगी मैं. काली! दारा! शोडशी! भुम्नेश्वरी! भैरवी! चिन मस्तका! धूम्वती! भगला मुखी! मातंगी! काम्रा! अधा के इस रौदरु रूप से और उनसे उत्पन्ने इन महाविद्याउं से कोई सुरक्षत नहीं. मैं केवल कैलाशी नहीं! समस ब्रह्मान में जहां जहां भी देव है! उनका भी नाश कर दूँगी! संधार करूँगी मैं संधार! यह जोसट योगनिया भी माता की देह से उत्पन होका हम पर ही वार करने वाली है! बांगो! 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 नतीत होता है जैसे माता से उत्पन ये 64 योगिनिया और दसो महाविद्या हैं अब हम देवताओं का विनाश करने के लिए हमारी और बढ़ रही हैं सबका संधार करूगी भैए हाँ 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 देवराज इन योगिए से हम देवताओं की रक्षा का कुछ कुछ उपाई कीजिए सभी तेपताओं को बंदग बना लिया है इन दसों महाविध्याओं ने और 64 योगी निया भी उनका साथ देने के लिए तरपर है तुझे प्यात नहीं अब कैसा विनाश होगा जब तक शाहत है तब तक यह अपनी संगारक शक्ति को अपने मीतर समाय रखता है और हाँ जब भड़ता है तो चारो दुशाओं में संगार करता है कहा जाने का पर्यास कर रहे थे देवी दुर्गा का स्पष्ट आदेश है आज कोई भी देवना यहां से जीवित नहीं जा सकता इस प्रकार तो देवी पारवती सब का संगार करेंगी सरवत्र विनाश होगा नष्ट हो जाएगी स्रिष्टी आप सभी देवकन फैल जाएए एक दूसरे से दूर रहे और अपनी रक्षा के लिए अपने अस्त्रों का प्रेयोग कीजिए देवकन बचाईए अपने आपको रक्षित कीजिए स्वैम को योगी में उन्हें चारों और से गेर लिया है शिग्र कुछ करना होगा आश्चार्या मेरे प्रहार कायन पर कोई प्रभाम नहीं हो रहा आश्चार्या वायूदेव आज कोई भी आस्त्रशास्त्र अथ्मा कोई भी तुमारी तुम्हारी तुम्हारी टिंप्यशक्तिया वहाज चक्ति के रोग्सें तुम्हें अब कोई नहीं पचा पाईगा कोई तुम्हारी रक्षा नहीं कर पाएगा हमें मुक्त कर दीजे अगनी देव कहां भागने का प्रयास कर रहे हो रुको और अपना दंड स्विकार करो मुझे पकड़ने की चेस्टा मत कीजिये मेरी अगनी सुरक्षा कवच को भेदने का प्रयास किया तो आप भस मह जाएंगी यह किसकी करजना है देवी तारा अपने विक्राल रूप में अगनी देव उससे अपने बचाव कैसे करेंगे आप पारवती का दुख उनका रोश बन रहा है किन्तों अभी उन्हें रोकना संभव नहीं देवी भुवनेश्वरी और देवी कमला अपने हातों से जिस प्रचनड उर्जा को उत्पन कर रही है उससे तो यहाँ उपस ते कोई देवता नहीं बचेगा यदि मैं जल में परिवर्थित हो जाओ तो इन माविद्याओं की उजा को सहजी भेज सकोंगा जल रोपने कोई मुझे कैसे बस में कर सकता है आहिं खर्त ऐन्वम् enseñता выпуск ही तुम्हे हो नहीं पड़ेगा कि यह भुष्ट दूर रहने में ही आपके भलाई है दूर रहिए मुझसे इस प्रकार तो ये योगिनिया मुझे कही नहीं जाने देंगी देवी धूमबती विद्धा होने के कारण दुर्बल प्रतीत होती है यदि मैं तिव्र गती से भाग गया तो ये मुझे कदा पी नहीं पकड़ सकेंगी तहरो यम्राज कहा जा रहे हो मुझे शक्ती ही इन समझने की भूल मत करो यम्राज अब जाओ देवी दुर्गा के उदर में जाके समा जाओ हमके प्रती थे दुर्गा कर शब दुख भाग झालर ब्रती में जाओ आज घंगा देव्राज होते हुवे ये नहीं देख सकता हूँ मजे कुछ करना होगा तेवर्च! बाल जडर प्रो जरो किसमें छेख सिभर! अजसे फिर्था कहाइस अपर एंगार मेंचा जएगा। क्रिछा, अरुआ अर्फ, हाँ Hart, हुआ। आस होिए आस है। देवी माली? आस है है। देवी, देवी, शमा, शमा देवी, देवी मुझे बहुत बड़ी बोलो गई इंद्र देरो, नहीं, यह नहीं हो सकता, इंद्र देव की रक्षा तो आती आवश्यक है, इंद्र देव की रक्षा से पूर्व, तुम अपनी रक्षा का विचार करो, सूर्य देव, मैंने कहा था ना, आज को इस नहीं रहेगा, महादेव, अब तो आप ही देवी पार्वती के इस उग्रूरूप को शांत कर, सृष्टी को संकट से उबारने में समर्थ हैं महादेव, शिग्र कुछ कीजिए, अन्यथा देवी पार्वती सर्वत्र प्रले के स्थिती उत्पन्न कर देंगी मैं तो प्रतिक्षा ही कर रहा था, कि देवी पार्वती के भीतर का रोष पहार आ जाएगा, तो वो स्वत्र शांत हो जाएंगी किन्तु उसकी विप्रीद, उनका रोष तो पढ़ता ही जा रहा है, उनकी इस विनाश दिला को शांत कर, उन्हें रोकना ही होगा मेरे पुत्र का वद द्रशूल से किया तो अना आपने पार्वती, यदि संघार करने से ही तुम्हारा क्रोज शांत होता है, तो लोग मैं प्रस्तु थू, तुम्हारा दोशी, मुझे निगल का मेरा संघार करो देवी, नहीं, ये कैसे कर सकती हूँ मैं, मुझे अपने रोश से मुक्त होना ही होगा पार्वती, वो तुम्हारा ही नहीं, मेरा भी पूत्र था। ये सकते है पार्वती, कि मेरे हाथों बहुत बड़ा नर्थ हो गया है। पिता के हाथ तो पुत्र का हाथ थाम कर, उसे संसार में चलना सिखाते हैं, उसका मार्ग दर्शन करते हैं, और यहां मेरी ही हाथो, मेरे पुत्र का वध हो गया, किन्तु मैं करता भी क्या, उसने विवश्च कर दिया था मुझे, उमा, मैंने तो पहचाना उसे, किन्तु वास्तिविक्ता तो यह है कि, अविद्या की करण, वो मुझे अपने पिता को नहीं पहचान सका, नहीं जान सका कि 84 लाखियोनियों के समस्त, जीवों का पिता, मैं ही हूँ, सब के भीतर और बहार, सर्वत्र विराज मान हूँ, अज्ञान तवश्च कुछ भी समझाने का अफसर नहीं दिया उसने, तुम ने उसे जन तो दिया पार्वती, किन्तु उचित संसकार देने का अफसर नहीं मिला तुम्हें, इसलिए उस से अत्यदिक एहंकार था, जिसे मिटाना अनिवारिय था, जैसे प्रमदेव के शीश के साथ उनके एहंकार को भंग करना, और प्रजापती तक्ष में समाए, एहंकार का नाश अवश्यक था, उसी प्रकार हमारे एहंकारी पुत्र के एहंकार को नश्ठी किया है मैंने सत्य है पारवती, सब जीवन का सुरूत भी मैं हूँ किन्तु जीवन प्राप्त करने के बाद सभी अपनी अच्छन उसार अपने करमों का चुनाव करने के लिए स्वतंत्र है हमारे पूत्र ने जिन करमों का चुनाव किया, उसका परिणाम यही था वही भुगतना पड़ा से स्वामी, वो ब्रह्मदेव या प्रजापती दक्ष नहीं था एक ओपरिपा कुव बालक मात्र था जिसका जन तक कुछी समय पूर्व हुआ था कुछ ज्ञान प्राप्त करने का अफसर ही कहां प्राप्त हुआ उसे अपनी मा के आदेश का पालन कर रहा था वो उसके लिए आपने उसका बद कर दिया यह निर्णय आपका मुझे स्विकान नहीं है स्वामी मुझे मेरा पुत्र वापस चाहिए तभी मैं स्वेम को शान्त कर पाऊंगी यदि आप चाहे तो यह अवश्य संभव होगा क्योंकि आप भी समस्थ जीवन के नियंत्रक हैं तो हे महादेव हे देवादी देव मुझे मेरा पुत्र लोटा दीजिए अन्यथा मेरे क्रोग का परिडाम सेहने के लिए तयार हो जाए अपने पुत्र से वज्जित होकर मैं जीवत नहीं रह सकती मुझे मेरा कुत्र चाहिए जीवत करिए मेरे पुत्र को सरवत्र व्याब्त हैं आप आप जो चाहे कर सकते हैं आप ही जीवत कीजिए मेरे पुत्र को क्योंकि जो जीवन नहीं दे सकता उसको जीवन चीनने का अधिकार भी नहीं है जीवित कीजिए अन्यता मेरी क्रोधागनी सारे संसार को भस्व कर देगी रक्चा कीजिए बराबुन सुरिये हमारी गोहार हमारी रक्चा कीजिए अधेव, कैसे शांत करेंगे माता पारवती के कुरूत को? कहीं, कहीं इस पार मैं उमका लक्षन बन जाओ. शांत हो जाओ देवी पारवती, तुम्हें तुम्हारा पुत्र अवश्य प्राप्त होगा. यह क्या खेर है मादेव, माता पारवती का पुत्र पुना जिवत होगा. क्रुम्हें बना जिवास माता का यारा मुवादी तुम्हें रख पुत्र फस से जड़ते हैं, जिवाज़ती का वच